अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel dramatic novels by zunaira khan. Episode start करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर लें। रीडर्स, आज के एपिसोड में मुतसिम हिना की होगी मुलाकात और आपको देखने को मिलेगा अमीरा का मॉर्निंग romantic अंदाज। नेक्स्ट एपिसोड का टारगेट 600 लाइक्स और 100 कमेंट कंप्लीट होने पर आएगा नेक्स्ट पार्ट। तो जल्दी से एपिसोड को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलें आज के एपिसोड रीड आउट करते हैं। नावल नेम Deewani_yar_di, तहरीर zunaira khan, किस्त नंबर 16 पार्ट 1। जावेद, क्या अपडेट है? मुतसिम सिगरेट सुलगाते इसके साथ वाली चेयर पर बैठा। जावेद की गोद में रखे लैपटॉप की जानिब देखने लगा। सर, शाहजहान इन दिनों अपने घर से ऑफिस के सिवा कहीं नहीं गया। इंग्लैंड भी इसके अपने वालिद से सिर्फ एक दो बार ही गुफ्तगू हुई है। जावेद लैपटॉप के कीबोर्ड पर तेज़ी से उंगलियां चलाता गोया हुआ। मुतासिम खान और इसकी टीम सब airport, railway station, bus stand, hotels सब जगह चेक कर चुके थे, लेकिन हिना का अभी तक कोई सुराग नहीं मिला था। लेकिन सर, कल एक अननोन नंबर पर शाहजहान की कल दो बार बात हुई है, वो भी पाँच पाँच मिनट की। जावेद ने पास बैठे सिगरेट फूंकते मुतासिम खान की जानिब देखते कहा। इस नंबर की डिटेल और लोकेशन पता कर सकते हो? मुतसिम पुरसोच अंदाज में बोला। यस सर, बस दो मिनट दें, जावेद मुस्कुराता हुआ बोला और तेज़ी से उंगलियां कीबोर्ड पर चलाने लगा।
Mutasim Khan इसके साथ बैठा सिगरेट के गहरे गहरे कश भरता अपने मोबाइल के वॉलपेपर पर लगी हिना की तस्वीर देखने लगा, जो इसने अमीरा के निकाह वाले दिन इसकी बनाई थी, जब वो माहनूर के साथ खड़ी ना जाने किस बात पर मुस्कुरा रही थी। मैं मुतमिन हूँ तेरी तस्वीरों से, मगर आरज़ू है तुझे सीने से लगाया जाए। दिल में कहते इसने हिना के मुस्कुराते लबों को अपनी उंगलियों के पोरों से छुआ था, जिसे छूने की तलब वक्त गुजरने के साथ साथ बढ़ती ही जा रही थी। सर, ये नंबर किसी हलीमा के नाम से रजिस्टर्ड है और लोकेशन इस्लामाबाद से बाहर की साइड शो हो रही है। जावेद तेज़ी से गोया हुआ। लोकेशन मेरे नंबर पर सेंड करो और मेरी इस्लामाबाद की टिकट बुक करवाओ। मुतस्सिम मोबाइल की स्क्रीन बंद करता अपनी जगह से उठा था। लेकिन सर, कंफर्म नहीं है कि मैम वहाँ पर हूँ। हमें पहले किसी और को वहाँ भेजना चाहिए कंफर्मेशन के लिए। तुमसे जो कहा गया है बस वो करो। मुतस्सिम ख़त्म हुई सिगरेट अपने पाँव तले मसलता भारी गंभीर लहजे में कहता, इसे सख्त नज़रों से घूरता वहाँ से बाहर निकलता चला गया था। पीछे जावेद ने अपने बॉस के हुक्म पर जल्दी से इनकी इस्लामाबाद की फ़्लाइट बुक करवाई थी। अमीरा ने किसमसाते अपनी आंखें खोली और चेहरे पर लिपटे कंफर्टर को पीछे किया। कमरे में फुल अंधेरा हो रखा था और एसी की कूलिंग से पूरा कमरा बेतहाशा ठंडा था। अमीरा ने साइड टेबल पर हाथ मारते वहाँ पर रखे लैंप को रोशन किया तो पूरे कमरे में रोशनी फैल गई। अमीरा ने सामने दीवार पर लगी घड़ी पर टाइम देखा, जहाँ सुबह के छः बज रहे थे।
वहाँ से नज़रें हटाती अमीरा ने बेड की दूसरी जानिब देखा था, जहाँ काजिम खान बिना शर्ट और कंफर्टर के इसकी जानिब करवट किए सो रहा था। काजिम के बुरहाना फूले सीने को देख अमीरा का बेसाख्ता दिल धड़का था और इसे इस शख्स पर ताजुब हुआ जो फुल एसी छोड़े बिना शर्ट के सोया हुआ था, जबकि इसे तो कंफर्टर रखने के बावजूद भी बहुत सर्दी लग रही थी। इसके वजूद से नज़रें हटाते अमीरा ने अपनी साइड टेबल की जानिब एसी का रिमोट तलाशा, लेकिन इसे कहीं नहीं मिला तो इसने थोड़ा पीछे की जानिब होते काजिम की साइड पर देखा तो इसे रिमोट साइड टेबल पर पड़ा नज़र आया। अमीरा अपने वजूद के गिर्द कंफर्टर अच्छी तरह लपेटती काजिम की जानिब खिसकती। इसके बिल्कुल करीब होते इसने इसकी कमर के ऊपर से अपना हाथ गुजारते रिमोट पकड़ने की कोशिश की, जिसके चक्कर में वो काजिम के बेहद करीब आ गई थी। काजिम की गर्म साँसें इसके सीने के दरमियान में पड़ रही थी, जिसे महसूस करते इसके जिस्म में सर्द लहर सरायत की। जल्दी से रिमोट उठाती वो काजिम से थोड़ा दूर हुई और एसी की स्पीड कम करते इसने रिमोट अपने कमर के पीछे रखा और ख़ुद वही काजिम से कुछ फासले पर काजिम की जानिब करवट किए लेट गई। काजिम खान की कल की बेबाकियाँ याद किए इसके गाल दहकने लगे थे। काजिम खान के चेहरे से होती नज़र इसकी गर्दन पर गई, जहाँ पर इसे अपने दांतों के निशान नज़र आए। अमीरा ने हाथ बढ़ाते इस निशान को अपने हाथों से छुआ कि अचानक इसका दिल इन्हें अपने लबों से छूने का किया तो अमीरा थोड़ा सा इसकी जानिब खिसकती, इसके बिल्कुल करीब होती, आहिस्ता से अपने लब इन निशानों पर रखती, इन्हें अपने लबों से महसूस करने लगी। अकड़ू। अमीरा अपना चेहरा इसकी गर्दन से उठाती, इसके चेहरे के नकूश की जानिब देखती, काजिम की कल वाली धमकी याद किए मुस्कुराती हुई बोली।
आप मुझे एक क्या हज़ार धमकियाँ भी दे दें, जितना मर्ज़ी मुझे डरा लें, लेकिन मुझे खुद से दूर नहीं रख पाएंगे। जब तक आपको आपके दिल में छुपी मोहब्बत का एहसास नहीं मैं करवा देती, तब तक मैं पीछे नहीं हटूँगी। अमीरा सरगोशी में कहती, काजिम की दाढ़ी को अपने हाथ से सहलाती, आहिस्ता से इसके गाल पर अपने लब रखती, इन्हें नरमी से छूती पीछे हुई। वो काजिम खान का नींद में होने का फ़ायदा उठाती, इसके चेहरे के नकूश को देखती, इसके और नज़दीक हुई थी। माथे से अपनी शहादत की उंगली से लकीर खींचती, वो आँखों के दरमियान तक लाती, इसकी दोनों आँखों को बारी बारी छूती, वो उंगली वहाँ से ट्रेस करती, इसकी नाक की टिप पर लाई थी और इसके चेहरे पर झुकती, वो नरमी से इसकी खड़ी मगरूर नाक को अपने लबों से छूती पीछे हुई। उंगली को नीचे इसकी मूछों पर फेरती, इसके मूछों तले छुपे इसके नाबी लबों पर लाई, उंगली से हल्का हल्का इन्हें सहलाती, वो उंगली नीचे इसकी ठोड़ी पर लाती, इसकी मूछों पर अपने लब रखती, इन्हें हल्का हल्का रब करने लगी। काजिम की मूछों की मीठी मीठी चुभन इसे अपने होंठों पर बहुत भली लग रही थी। वो इसके चेहरे पर झुकी, आंखें बंद किए अपनी मस्ती में लगी हुई थी कि काजिम जो कब से जागा, इसकी सरगोशियाँ और अपने चेहरे पर इसकी की जाने वाली कार्रवाइयाँ महसूस कर रहा था। इसके लबों का लम्स और इसकी गर्म सांसें अपने चेहरे पर महसूस करता इसने अपनी आंखें खोली और अपने चेहरे पर झुके इसके चेहरे को देखते इसकी काली गहरी आंखें चमकी थी। इसे अपने लबों से इसकी मूछों के साथ खेलता देख इसका दिल किया अभी इसके शरारत करते लबों को अपने लबों की कैद में लेते इनकी नरमाहट को खुद में उतार ले।
ये क्या कर रही हो? अमीरा जो आंखें बंद किए अपनी मोच में लगी थी, काजिम की बारी आवाज़ पर झटका खाकर इससे थोड़े फासले पर गिरी थी, ऐसे जैसे इसे करंट लगा हो। काजिम खान की शर्ट में मलबूस इसका नाजुक सरापा क़यामत ढा रहा था, ऊपर से इसके उलझे बाल। काजिम खान इसके सरापे को देखता सीधा होकर बैठा था। वो वो मैं ये रिमोट ले रही थी। अमीरा फ़ौरन से बेड से नीचे उतरती, बेड पर एसी का रिमोट उठाती गोया हुई। रात को समझाई कि मेरी बात लगता है तुम्हारी समझ में नहीं आई। काजिम बेड से उतरता शर्टलेस सख्त नज़रों से इसकी जानिब देखता इसकी तरफ बढ़ा था। नहीं वो मैं। अमीरा से कोई जवाब ना बन पाया तो वो काजिम को अपनी जानिब बढ़ता देख जल्दी से दौड़ लगाती वाशरूम में बंद होती गहरे गहरे सांस भरने लगी। अमीरा की तेज़ अमीरा की तेज़ी और वाशरूम के बंदर होते दरवाजे को देख काजिम खान के लब मुस्कुराए थे, जिससे इसके दोनों गालों पर पड़ते डिम्पल भी मुस्कुराए। काजिम नफ़ी में सर हिलाता ड्रेसिंग रूम में गया और वहाँ से अपना ट्रैक सूट लेता बेड पर पड़ी अपनी शर्ट उठाकर पहनता कमरे से बाहर निकलता चला गया था। अमीरा फ्रेश हुई, बाथरूम पहने वॉशरूम के साथ कान लगाकर खड़ी बाहर की हलचल को महसूस करने की कोशिश कर रही थी। जल्दी में वो अपने कपड़े लाना तो भूल गई थी और अब बाहर वो इस बाथरूम में हरगिज़ नहीं जा सकती थी। काजिम के रात के किए अमल से वो बहुत घबरा गई थी। अब इसे इस पर ज़रा यकीन नहीं था कब क्या कर जाए। अमीरा काफ़ी देर कान लगाकर खड़ी रही, लेकिन इसे कोई आवाज़ सुनाई ना दी। तो इसने हल्का सा दरवाज़ा खोलते एक आंख से बाहर की जानिब देखा, लेकिन सामने इसे काजिम कहीं नज़र न आया। तो इसने अब की बार पूरा सर निकाल कर बाहर देखा।
पूरा कमरा खाली देख इसने रब का शुक्र अदा किया और वाशरूम से बाहर आती वो ड्रेसिंग रूम में बंद हुई थी। थोड़ी देर बाद वो चेंज किए बाहर आई और आईने के सामने खड़ी हुई। इसने वाइट कलर की बैन वाली कमीज़ ज़ेब तन की हुई थी, जिससे रात काजिम के दिए जाने वाले निशान छुप गए थे। साथ वाइट कैपरी पहने, साथ रेड दुपट्टा कंधे पर रखे वो आईने के सामने खड़ी अपने होंठों का जायज़ा ले रही थी। गर्दन के निशान वो छुपा चुकी थी, लेकिन ज़ख्मी हुए होंठ सामने नज़र आ रहे थे और इन ज़ख्मों के साथ वो बाहर नहीं जा सकती थी। इसलिए इसने हल्की हल्की अपने होंठों पर पिंक अपने होंठों के साथ वाली लिपस्टिक लगाई थी, जिससे इसके ज़ख्म काफ़ी हद तक छुप गए थे, जो दूर से देखने पर वाज़ेह नहीं होते थे। जल्दी जल्दी हल्का फुल्का तैयार होती, बालों को ड्रायर किए, दरमियान में से मांग निकाले, कानों में वाइट टॉप्स पहने, एक नज़र आईने में खुद को देखती वो काजिम के आने से पहले कमरे से निकल गई थी। अस्सलाम वालेकुम दादो। अमीरा बाहर हाल में बैठी तस्बीह करती परवीन बेगम के पास आती, इनके गाल पर प्यार करती, इनके साथ बैठी। वालेकुम सलाम, आज मेरा बच्चा सुबह सुबह उठ गया। परवीन बेगम ने मुस्कुराते इसके कंधे से, इसे कंधे से पकड़ते अपने सीने से लगाया था और इसके सर पर प्यार किया था। जी दादो, अमीरा कहती इनकी गोद में सर रखकर अपनी टांगें सोफे के ऊपर करके सीधी होकर लेटी थी।
मेरी जान, ये क्या हुआ? ये चोट कैसे लगी तुम्हें? परवीन बेगम इसके माथे पर कट का निशान और गाल पर हराशें देखती फिक्रमंदी से इसका चेहरा पकड़ती बोली। अमीरा ने इनके फिक्रमंद चेहरे को देखा। पहले इसका दिल किया इनसे कोई झूठ बोल दे, लेकिन काजिम की कल रात की जाने वाली हरकत याद करके इसने परवीन बेगम को जंगल में हुए सारे सीन के बारे में परवीन बेगम को बता दिया, सवाए अपने कारनामों के। हाय मेरी बच्ची, मेरी जान। परवीन बेगम काजिम का जुल्म सुनती इसके सर को अपने सीने में भींचती इसके सर पर बेतहाशा प्यार करने लगी। अमीरा भी मासूम सी शक्ल बनाए इनकी कमर के गिर्द अपने दोनों हाथ हायल करती खामोशी से इनका प्यार वसूल करने लगी। वो खुद तो इस गॉडजिला को कुछ कह नहीं सकती थी, लेकिन अब इसका बदला इसकी दादी लेगी। आने दो इस खोते को, मैं खबर लेती हूँ इसकी। हमारी बच्ची को इसने क्या लावारस समझ लिया है जो इस पर इतने जुल्म करता फिर रहा है। खुदा ना ख्वास्ता अगर तुम्हें कल कुछ हो जाता तो? दादू आपको पता है मैं बहुत डर गई थी, और जब वो कुत्ता मेरे पीछे पड़ा मुझे ऐसा लगा अब मैं नहीं बचने वाली। मैंने काजिम को कितना कहा, कितने तरले किए, मुझे यहाँ मत छोड़ कर जाओ, मैं दादू से परमिशन लेकर आई हूँ, लेकिन इसने मेरी एक नहीं सुनी और मुझसे पता है क्या कहते हैं कि दादो कौन होती है तुम्हें इजाज़त देने वाली। अमीरा अपनी हंसी दबाती बच्चों के अंदाज में बोली।
हाय मैं सदके मेरा बच्चा, परवीन बेगम ने झुकते इसका गाल चूमा। आज मैं बताती हूँ इसे मैं कौन होती हूँ। मेरी बच्ची पर इतना जुल्म कर दिया। वो क्या सोचता है कोई कुछ बोलेगा नहीं। अब आएगा मज़ा डियर शोहर जी। बड़ा शौक है आपको सज़ा देने का। अब दादी देंगी आपको सज़ा। हाय कितना मज़ा आएगा गॉडजिला की इज्जत होते देख। इस लम्हे के बारे में सोचती ही अमीरा के पेट में गुदगुदी होने लगी थी कि वो अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए परवीन बेगम के पेट में चेहरा छुपा गई थी। काजिम जिम से फारिग होकर पसीने से शराबोर हुआ कमरे में दाखिल हुआ था। इसने अपनी दाढ़ी सहलाते पूरे कमरे में नज़रें दौड़ाई थी। अमीरा इसे कहीं नज़र नहीं आई, जबकि कमरा बिल्कुल वैसा ही बिखरा पड़ा था। कमरे की हालत देख इसके पसीने शुदा माथे पर बल पड़े थे। इसे अपने कमरे में गंदगी हरगिज़ पसंद नहीं थी, लेकिन जब से अमीरा इसके कमरे में आई थी, इसे कमरे में सफाई कम ही दिखाई देती थी। अमीरा का पूरा सामान हर वक्त कमरे में बिखरा रहता था। अभी भी बेड पर अमीरा की कमीज़ पड़ी थी, सोफे के पास इसकी चप्पल पड़ी थी, ड्रेसिंग टेबल पर इसके मेकअप का सामान बिखरा पड़ा था। काजिम खान गुस्से से मुट्ठियाँ भींचता, सब इग्नोर करता ड्रेसिंग रूम में अपने कपड़े लेने गया कि वहाँ पर गीला बाथरूम पड़ा देख इसके गुस्से का लेवल बढ़ा था। गीला बाथरूम वहाँ से उठाता वो बाहर आया था। अमीरा काजिम खान गीला बाथरूम हाथ में पकड़े ज़ोर से चिल्लाया था। मजाल है ये लड़की इसे सुकून का कोई लम्हा मयस्सर आने दे। अमीरा जो नूरी के साथ नाश्ता टेबल पर लगा रही थी, काजिम की आवाज़ पर इसने मासूम सी शक्ल बनाकर परवीन बेगम की जानिब देखा।
कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें जाने की। परवीन बेगम गुस्से से गोया हुई। तुम जाओ और अपने दादू को नाश्ते के लिए बुला कर लाओ, बाहर लोन में होंगे। परवीन बेगम के हुक्म देने पर अमीरा असबत में सर हिलाती बाहर की जानिब चली गई और नूरी मुंह खोले परवीन बेगम को देखती रह गई। कहाँ इनके गांव में शोहर के बुलाने पर सास माँ डांट डपट कर भेजती थी और यहाँ ये युद्ध ये खुद ही इन्हें जाने से मना कर रही थी। तुम मुंह खोलकर क्या देख रही हो? परवीन बेगम मुंह खोले खड़ी नूरी को देखकर बोली। नहीं, कुछ नहीं। नूरी मुंह बंद करती वहाँ से किचन में गायब हुई थी। अमीरा के ना आने पर काजिम ने बाथरूम ज़ोर से फर्श पर पटका था और इससे बाद में निपटने का सोचते वॉशरूम में फ्रेश होने गया था। काजिम ब्लू टू पीस पहने नक्सक सा तैयार हुआ अपने कमरे से बाहर निकलता सीधा डाइनिंग टेबल की जानिब आया था, जहां अमीरा, परवीन बेगम और सिकंदर साहब पहले से बैठे नाश्ता कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। काजिम सलाम करता परवीन बेगम की जानिब बढ़ा था और इनके सर पर प्यार करता इनके साथ वाली चेयर पर बैठ गया था, जबकि अमीरा सिकंदर साहब की बाईं जानिब इनके साथ बैठी थी। सिकंदर साहब के अलावा वो काजिम के सलाम का जवाब किसी ने नहीं दिया था। काजिम ने पहले सख्त नज़रों से प्लेट पर झुकी अमीरा को घूरा था, फिर अपने साथ बैठी परवीन बेगम को देखा था। मेरी ब्यूटी क्वीन ठीक तो है? काजिम ने प्यार भरे लहजे में पूछते परवीन बेगम के बड़े बड़े गाल खींचे, जिसके बदले परवीन बेगम ने सख्त नज़रों से इसकी जानिब देखा था, जबकि प्लेट पर झुकी अमीरा के पेट में हल्की हल्की गुदगुदी हो रही थी और लब मुस्कुरा रहे थे।
तुम्हें इससे क्या, हम तुम्हारे लिए कोई अहमियत नहीं रखते, इस बात का अंदाज़ा हमें कल हो गया है। परवीन बेगम सर्द लहजे में गोया हुई तो सिकंदर साहब ने भी इनकी जानिब नासमझी से देखा। इसका क्या मतलब हुआ? आप दोनों की मेरी ज़िंदगी में क्या अहमियत है, ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं, आप अच्छे से जानती हैं। अगर ऐसी बात है तो ये जानने के बाद कि अमीरा कल मेरी परमिशन से फौजिया लोगों के साथ गई थी, तो क्यों इसे वहाँ ज़बरदस्ती लेकर आए और इस बच्ची को अकेले रात के वक्त जंगली जानवरों के बीच छोड़ दिया? क्या तुमने इस बच्ची को लावारिस समझ रखा है जो इस पर यूँ जुल्म ढहाते फिर रहे हो? परवीन बेगम अब की ऊंची आवाज़ में बोली तो काजिम ने खून शाम नज़रों से सामने बैठी अमीरा के वजूद को घूरा। गुस्से से इसके जबड़े तने थे। गुस्सा जब्त करने के चक्कर में इसकी रगें बाहर को उभरी थी। तो इसने आपसे मेरी शिकायत लगाई है। लफ्ज़ों को चबाते वो अभी भी अमीरा की जानिब देख रहा था, जो मासूम सी शक्ल बनाए इसकी जानिब देख रही थी। काजिम की सुरही आंखें देख अमीरा को खौफ आया, लेकिन परवीन बेगम और सिकंदर साहब को अपने पास मौजूद देख इसे थोड़ा हौसला हुआ था। तो तुम्हारे मुताबिक वो खामोश रहकर तुम्हारी फजूल की हरकतों को बर्दाश्त करती रहती। इसके चेहरे पर कितनी चोट आई है, अगर इसे कल वहाँ कुछ हो जाता तो हम इसके माँ बाप को क्या जवाब देते? कितने मान से हम इसे ब्याह कर लाई थी। मेरी शिकायत तो इसने आपसे कर दी, अपने कारनान अपने कारनामों के बारे में कुछ नहीं बताया। काजिम ने मुट्ठियाँ भींचते कहा।
तो अमीरा की धड़कन एकदम से बढ़ी। अगर काजिम ने परवीन बेगम को तस्वीरों और थप्पड़ के बारे में बताया तो इसके साथ इसकी भी क्लास लग जानी थी। काजिम, हमें तुमसे ऐसी किसी हरकत की उम्मीद नहीं थी। अगर अमीरा ने कोई गलत हरकत कर भी दी थी तो फिर भी तुम्हें इसे जंगल में छोड़कर नहीं आना चाहिए था। सिकंदर साहब ने हवा लहजे में इसकी जानिब देखते कहा। और अमीरा को तुम्हारी परमिशन से पहले हमारी परमिशन दरकार है। हम इस घर के बड़े हैं और अभी ज़िंदा हैं। आइंदा के बाद कोई इस किस्म की फजूल हरकत की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और आज ऑफिस से हाफ छुट्टी लेकर अमीरा को डॉक्टर के पास लेकर जाओ और इसका कंप्लीट चेकअप करवाओ। परवीन बेगम इसे हुक्म देती बोली। तो काजिम के साथ डॉक्टर के पास जाने का सुनकर इसे हिचकी लगी थी, जबकि काजिम ने अब की बार इसे खा जाने वाली नज़रों से देखा था। नहीं दादो, इन्हें ऑफिस में काम होगा, मैं मामा के साथ डॉक्टर के पास चली जाऊंगी। अमीरा ज़बरदस्ती का मुस्कुराती बोली। काम तो होते रहेंगे, आज मैं तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर जाऊंगा, तैयार रहना। काजिम सर्दस्पाट लहजे में इसे देखता हाथों में फोक को मजबूती से पकड़े बोला। जबकि अमीरा ने इसके ख़तरनाक तेवर देख अपने खुश्क हो रहे गले से थूक निकला था। इसका हर काम इस पर ही क्यों उल्टा पड़ जाता था। अमीरा का अब सच में रोने का दिल किया। हाँ, काजिम ठीक कह रहा है, फौजिया को क्यों परेशान करना है। अब तुम इसकी बीवी, इसकी जिम्मेदारी हो। परवीन बेगम ने अमीरा की जानिब देखते काजिम पर तंज किया था।
कहाँ जा रहे हो? नाश्ता तो करके जाओ। काजिम को अपनी जगह से उठता देख सिकंदर साहब बोले। कर लिया है मैंने नाश्ता, आप अपनी पोती को करवाएं, इसे ज़्यादा ज़रूरत है। न जाने डॉक्टर वहाँ इसका कितना खून चूसता है। काजिम अमीरा की सब्ज़ आंखों में देखता तंजिया कहता, अपना मोबाइल हाथों में पकड़ता, आंखों पर ब्लैक सन ग्लासेस लगाता वहाँ से बाहर निकलता चला गया था। अमीरा ने इसकी पुश्त को देखते अपने लबों पर ज़ुबान फेरी थी। अल्लाह, मैं कहाँ फंस गई हूँ। इस गॉडजिला को फंसाते फंसाते खुद ही इसकी चुंगल में फंस गई हूँ। अल्लाह मुझे बचा ले। अमीरा प्लेट पर झुकी दिल में मुखातिब होती अपने चेहरे के जाविये बिगाड़ने लगी। अब तो नाश्ता भी इसके हलक से नीचे नहीं उतर रहा था। हिना को यहाँ आए आज तीसरा दिन था। इन तीनों दिनों में ही वो बेहद बोर हो चुकी थी। इसकी बारात वाले दिन शाहज़ार इसे वहाँ से अपने घर ले गया था और रात को ही वो इसे बुआ के साथ यहाँ भिजवा चुका था।